हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मोदी ने अपने संबोधन में मंच पर बैठे नेताओ और संगठन के पदाधिकारियों का नाम लिया अपने संबोधन में मोदी ने चंबल से जुड़ी इस्ट कनार योजना को जल पूरा करने की घोशना की इस पर कहा कि ये परियोजना राजस्थान के तेरा जिलों के सिचाई और पेजल के लिए मील का पत्थर साबित होगा इससे पूर मुख्यमंत्री वसुंद्रा राजे ने भी अपने संबोधन में प्रदेश के किसानों को सौगार देते हुए कहा कि सामानी श्रेनी के किसानों को सरकार अब मुफ्त बिजली देगी मुख्यमंत्री वसुंद्रा राजे की ओर से हाल में निकाली गई राजस्थान गौरव यात्रा के समापन पर शनिवार को अजमेर के कायर मैदान में आयोजित विजय संकल्प सभा में मोधी ने कहा कि तोड़ना आसान है लेकिन जोड़ना मुश्किल सबको जोड़ने में जिंदगी बीच जाती है मोधी ने कहा कि BJP वोट बैंक की राजनीती नहीं करती है मोधी ने सर्जिकल स्ट्राइक पर चर्चा करते हुए कहा कि ये देश के वीर जवानों का बहुत बड़ा पराक्रम था लेकिन कॉंग्रेस ने इसमें भी ओची हरकते की पीम ने प्रदेश में तर्टियक पांच साल में सत्ता परिवर्तन की परंपरा पर कहा कि इस बार राजिस्थान अपनी परंपरा बदलने जा रही है इस बार यहां फिर BJP आएगी मोधी के संबोधन के अंतिम वक्त आंधी आ गई इस पर पसर मोधी ने लोगों से आवान किया कि विजय की आंधी चल पड़ी है धर्ती माता ने हमें आशिरवात दे दिया है इस से पहले अपने निर्धानित समय पर अजमेर पहुँचे मोधी ने कायर मैदान में आयोजित विजय संकल्प सभा में मंच पर पहुँचकर जनता का अभिवादन किया गौरव यात्रा के समापन पर आयोजित इस सभा को संबोधित कर मोधी ने BJP के चुनाव अभियान का शंखनाद किया आचार सहीता लगने से पहले अजमेर में आयोजित सभा में मोधी ने राजिस्थान के नेताओं पदा दिकारियों और कारेकरताओं को जीत का मंत्र देते हुए कहा कि हर वोट कमल वोट की धाना बनाकर चुनाव में जुट जाओ उन्होंने कहा कि बूत मजबूत होगा तो बीजेपी मजबूत होगी ब्रदानमंत्री मोधी ने अशोक गहलोट का नाम लिये बिना सभा में कहा कि राजिस्थान कॉंग्रेस के एक नेता कभी सदन में जनता के लिए सवाल नहीं पूछ पाएं मगर अब चुनाव जीतने के लिए नए-नए मुद्दे निकाल के लिके आ रही है मोधी ने गहलोट और सचिन पाइलिक दोनों पर तंच कस्ते हुए कहा कि राजिस्थान कॉंग्रेस के नेता एक परिवार की आरती करने में लगे हैं मोधी ने कॉंग्रेस को वोट की राजनीती के लिए देश की जनता को धर्म जाती शेत्र समुदाय और अफसरों को बाट कर अपनी सत्ता चलाने का आरोब भी लगाया सर्जिकल स्ट्राइक और सेना के जवानों पर कॉंग्रेस द्वारा सवाल उठाय जाने पर मोधी ने कॉंग्रेस की निंदा की मोधी ने केंद्र और राजसरकार की योजनाओं का बखान करते हुए कहा कि साट साल बाद देश की दिशा बदल रही है ऐसा ही राजस्थान में होगा इस बार यहां फिर से बीजेपी विकास और काम के बूते पर सत्ता प्राप्त करेगी मोधी के भाशन के बीच में मोधी मोधी नारे लगने पर मोधी ने हस्ते हुए कहा कि आपकी उत्साह को मैंने रजिस्टर कर लिया है अब आप इसी उत्साह से बीजेपी को जीत दिलवाने में जुट जाएं सीयम द्वारा दस मिनट तक केंद्र और राज्य की योजनाओं का रिपोर्ट कार्ड रखने पर सीयम को बधाई दी जैपुर में हाली में शुरू हुए द्रविवदी नदी पर भी मोधी ने सीयम की तारीफ की अजमेर से चागरुक टीवी की रिपोर्ट